सेक्टर 15 इस ते जिम खाना किलब के मेंबर्स की सिकायदों को लेकर कैबिनेट मंतरी बिपल गोईल ने किलब का अच्छक दोरा किया और किलब की बत्तर हालत को देखकर अधकारियों और किलब के मेनेजर को जम कर लतार लगाई और हुटड़ा अधकारियों को जांच के आद मोटी फीस अदा करके इस कलब की मेंबर्शिप लेकिन फिछले पांस सारों से कलब ने अपने मेंबर्स को दी जाने वाले सुधाव में कोताही ब्रतने शुरू कर दी और साल पेच और साल दर साल फूड और अन्य सर्विसेज की कीमती बढ़ानी शुरू कर दी लेकिन मौझूदगी में कलब का निरक्षन किया और पाया की उनसे की गई सबी सिकायते सही थी इस पर नोने कलब में मैनेजर स्टाफ और हुटा अधिकारियों को जमकर लतार लगाई मंत्री का गुस्ता उस समय और भी बढ़ गया जब नोने कलब में सुविंग पुल और टायर को बत्तार हालत में देखें तो उनसे रहा नहीं गया बदबुदा टॉलिट में खड़े होकर ही मंत्री ने अपना गुस्ता उन पर उतारा इस मौके पर वह मैनेजर को सस्पेंड करने की बात कहते भी नजर आए लेकिन बाद में उन्होंने हुट्टा अधिकारियों को एक पर्सनल रखनी सकते क्योंकि इनके पास पैसा नहीं है बिल्कुल गलत बार खाने के यह हाले किसी जमाने में खुश हो के आते थे खाना खाने के लिए अब इतने गंदी सर्विस डिटी है इतने महंगे महंगे टेंटर कोलते हूं बचार कहां से देगा बार में घुस्ते ही कि यू के नौट सिट देर जिम की चट टूटी हुई थे जब बारिश आगई जब गलने लगी न तो इनोने एक टेंपररी चट बनाई है कितने लंबे समय से यह तो पिसले पांट-छे सालों से होता आ रहा है और हम हर साल बोलते हर साल हम कहते है तो आखिर कार आज सभी मे इसी चीज़े हैं जो कि फर्ण्स के होते हुए भी और नेकली जंसी करी होती है मेंब्रों ने जो जो बात रखे हो सबके निर्देश देदी है जो बिल्कुल जल्द काम होने वाली चीज़े वह एक हफते के अंदर हो जाएंगी बाकी एक महीने के अंदर इसका इंस्पेक् इसकाने में डीप्यार बना देंगे डीप्यार बनाकर फिर अगर फंड्स यहां पर हैं जितने ठीक हैं ने तो फिर सरकार से मुख्यमंद्री जीज़े बात करके उन फंड्स का एलोकेशन करा के जल्दी यह जिम खाना क्लब हिंदुस्तान के नंबर वन क्लबों में शुमा करको गार